बार्तिय जन्ता बार्टे निव कॉंग्रेस पार्टे की तरह है, मुझे लगता वास्त जो अपने ही जो संगलब पत्र में संगलब डाले हैं, ज्यादा है, फोट डाले हैं, लेकिन लोगों में किसके मुद्दे, किसके जो भोसनाई हैं परमावी रूप से लोगों में जाए उनकी जो अंटिम्ति थी, वो नजदीक आती जा रही है, वैसे वैसे ही जो राजनितिक पार्टियां हैं, उनकी तरफ से लुभावने, वादे और दावे, उनका जो दौर है, वो और तेज होता जा रहा है, इसी कड़ी के तहट, आज कांग्रेस ने अपना दूसरा जो मैन जारी किया था, उसमें पक्के इरादे के नाम से उन्होंने पहला घोशना पत्र जारी किया था, आज चंडिगर में ये घोशना पत्र जारी हुआ है, हाथ बदलेगा हालात, हाथ कितने हालात बदलेगा, इस पे बात करते हैं, हमारे साथ है, स्टीश महरा जी, जो हर्याना कि राजनीति के बहुत अच्छे जानकार हैं उनसे चर्चा करते हैं इस विशय पर कि ये जो घोशना पत्र हैं ये कितने लोगों के लिए लाबकारी होते हैं मैरा सब सबसे बेले तो आपका स्वागत है हमारे बहुत बहुत दन्यवाद आपका भी राजंदर जी मैरा सब भारती जनता पार्टी ने संकल पत्र के नाम पे जारी किया था तो दोनों में से कौन सा जो घोशना पत्र है चाहे वो भारती जनता पार्टी का है या कॉंग्रेस का है लोगों पर ज्यादा परभावी रहेगा और लोगों को ज्यादा अट्रैक्ट करेगा ज्यादा दुभाव नए वादे करके जंदा को लुभाया जाए ताकि उनके पक्स में ज्यादा वोट आए पिछे एक सब्ता पहले बारतिय जंदा पार्टी ने अपना संकल पत्तर के नाम से जो घोसना पत्तर जारी किया था आज उसी को देखते हुए कॉंग्रेस पार्टी ने आज हाथ बदले का अहालाट के नाम से एक पुस्थिका जारी कर जो घोस्ना पत्तर की पुस्थिका वो जारी की है जिसमें बहुत सारे सभी मुझे लगता है सभी वर्गों के मुद्दों को टच किया गया है जी उसमें 31 पॉइंट उन्होंने डाले हैं और 31 पॉइंट को पूर के वाइद के नाम से उन्होंने गोशना पत्तर जो तैला था वो जारी किया था जी बिल्कुल ठीक है अब जैसे एकत्तिस बड़ा वास्ट इनको गोशना पत्तर इसको कह सकते हैं और सभी वर्गों के चाहे हम बात करें स्वास्ते की बात करें चाहे और समाजिक सभी मुद्दे ऑगोशना पत्र में कोशिशकर बहारती जन्ता पार्टी ने जब इनोंने कोंग्रेस पार्टी साथ मुद्दे वाइदे जो जरी किये थे भी मुद्दे और गारोप लगाया था कि यह कैसे कॉंग्रेस पार्टी पूरे करेंगी क्योंकि इतना बजट नहीं होता और वजट नहीं के कारण यह तो खाली उनके दावे हैं तो इस तरह गारोप नहीं लगाया था तो अब अब उससे भी और ज्यादा बढ़कर उन्होंने जो 31 जो पॉइं करने वाले है जुड़े हैं तो सबसे पहले उनोंने शिक्षा पे ताव दिया है कि का आंग्रेस पार्टी के जो आज का घोस्ना पत्र है उनोंने शिक्सा और सवास्थ्य को प्रात्मिक्ता की है वारे में शिक्षा के की उनुनoga इने या उनुस्ट्री बनाने की बात कि यह और और सिक्ष्या में और सुधार की बात की है और ज्यादा क्वालिटी ओफ एजूकेशन की बात की है स्कूलों का स्तर सुधारने की बात की है और इस तरह से सिक्ष्या को के ज्यादा परचार परचार के लिए उनने बात की है और सिक्ष्या पे हालांके हमने पूछा था जो इनकी मेनिफेस्टो कोमेटें की चेर में पूरों में शिक्षया मंतरी भी रही हैं गिता बुकल उन्हों वह पूछा तो लिए सिर्टी इसको कैसे आप प्राणू करेंगे और उन्होंने बताया कि इसको इसको इस पर वह ज्यादा इंर ब्ढ़त करेंगे और नहीं यहां कि वर्तमान सरकार के कारेकाल में जो स्कूल बंद हुए हैंन स्कूलों को किक को कुरें करेंगे दौ nessas जाएंगे और यह लिए नि कोले जाएंगे दूसरे और भी पून जयादा खोले जाएंगे तो इसलिए शिक्षा के बारे में उनों भी सुल्प म some ध्यान दिया है उसके पास स्वास्थे के बारे में उन्होंने कहा है कि स्वास्थे में परदेश में जबी स्वास्थे के विभाग में जो डॉक्टरों ही कमी है वो कमी उस कमी को पूरा किया जाएगा और अस्पतालों की जो संक्या बढ़ाई जाएगी अस्पतालों में जो स इसके तो यह सारी पाते हैं उन्होंने अपने वह उस्में पत्र में पत्र में पत्र वार्थी असमाज की दूरी हैं तो उसको देखते हुए मैलाओन पर और ज्याद पहले भी मैलाओन बारे में महिला सवक्तिकण के चत्र कुए उन Audrey कार्यआ कि यूँने डाले थे हर महीने महिवाइन को 2000 और पांचुर उपए में गैस इलन्ली ने ने करता है की कि बारणे और जंथा पारी का संकल करने की बात किये तरीस बतार जैसे यह उन्हें कांघरिस पाड़ी ने 2000 रुपए की बात किय ती उनौ 221 और उने बढ़नों ने बात किया ली बात एंक rivalry जमा ने इंफ्रास्ट्रेक्ट्र्ण च्रैक्ट अ का16 नई सहर डवलप करेंगे बनाएंगे तो स्वास्तिय के बारे में बारते हैं जनता पाटे ने काफी तवज्जों दिया है चिरायू आई उस्मान योजना के तहत्त परतेक प्रिवार को दस लाग रुपे तक का मुफ्तिलास दिया जाए गा और इसके साथ साथ जो जो सतर वर गया है सतर साल के उनको उनका जब पांस लाक रुपे तक का हिलाज मुफ्त करवाज देगा तो दोनों मुझे लगता दोनों पार्टियों ने इसमें सिक्षा स्वास्तर माईला सश्रक्तिकर्ण पर खूब जोर दिया है और लेकिन उन्हों ये इस पर कोई क्लैरिफिकेशन ने दिनों पार्टियों के बजट कहां से आएगा से आए अलांके अभी दो लाक क्रोड के आसपा सर्याना का बजट है लेकिन ये करेक्रम कितना एक्समेंड होगा कितना जी और इनुन पर किरतना खर्च किया जाएगा अभी तक क्लैरिफिकेशन नहीं गोश्च रही है इन कि हम सोर्स ओफ इंकम बढ़ाएंगे ये करेंगे और सभी तरह के वाइदे पुब्लिक में कर रहे हैं आज कर लो तो किर्शी और खेतियर मजदूर के कल्यान के लिए उन्होंने बात किये कॉंग्रेस पार्टी ने उन्होंने काया कि सभी फ़सलों को MSP की गारंटी का कानून हम बनाएंगे सभी फ़सलों के लिए MSP निर्दारित की जाएगी और लेगल इसको एक शिकरती देंगे कानून बनाएंगे कि सभी फ़सले अरियाना में पर आपने शायद मुझे बताया था शायद पिछले किसी एपिसोड में हमारी जब बात वी थी तो आपने का था कि MSP की जो कानून है वो स्टेट के पास होता नहीं वो तो कही न कहीं केंदर से लागू होता है आपने शायद ऐसा मुझे बताया था तो इस तरह के वादे ज कि जा रही है और 99% फसल है ना MSP पर करीदी जा रही करीदी जा रही दूसरी और इसी पर किरसी के एक सेतर में बारती जन्ता पार्टी नी जो अपना संकलब दो रहाया उन्होंने भी ये काया कि आगामी जो आएगा समय आएगा तो हमारी सरकार बनेगी तो हम 24 फसलों को MSP पर खरीद करेंगे जी तो इससे किसानों का फायदा होगा किसानों को आएबड़ेगी जी तो कांग्रेस पार्टी ने जवान के किसान की और युवाओं की जैसे पहलवानों की बात की है उनको उनके केरियर को आगे बढ़ाने के लिए इंफरास्ट्रक्चर उपलोड करवाने के लिए उनको सर्विस दलवाने के लिए और रुजगार दलवाने के लिए ये कांग्रेस ने अपने जो चुलावी गोष्णा पत्र है उसमें उन्होंने बात की है जी और कॉंग्रेस पार्टी ने ये का कि दो लाक जो बर्ती हम हमारी सरकारा ने पर जो तो लाक पत्ध खाली पड़े हैं उन पर पक्की बर्ती की ने करेंगे सब्सक्राइब करें तो इस तरह को कि आते हैं और हलांकि उनके जो पिछरां कारेकाल था उन्हें भी का लेती उनमें नहीं बरी गई थी लेकिन अब फिर चेंगे उन्हों ने वाइदा किया कि दो सब्सक्राइब को किया उन्हों को न्हों को नोकरी देने की बात जहां तक भारती जंता बाटेने самने इultural पतर में कि उन्हुनों भी कहा कि जो दस सेहर हम नई डौलफ करेंगे उन में पचास पसास हजार इवाँ को को रोजगार देंगे और दो लाक नग जो वर्ति करने के उन्होने भी बात किये कि अगनी वीर की बीबात कि इशादों लोने का जो अगनी वीर आएएंगे संकला पद आगनि भी जो而गनि वी को मुद्धा बनाता रहा है बेटार besoinवged कि वह को संक lat के सिर्वी जाएंगी दूसरीा अगनि वीर की बात जो कोंग्रe की कर रही है अर नाशन नहेले पे कर रही वो तो वो तो कॉमरिस पार्टी ने यहां तक आगनी वीर योजना को बिलकुल पूरी तरह से पूरे देश में खतम करेंगे यह उनके नेसिनल के लेटर कहते हैं और है कमान के जो लेटर जो लोग सवा में बोल रहीं पी हैं और लोग सवा में विपक्षे ने ता राह कि अर्याना के युवाओं को क्या करेंगे क्या करेंगे क्या कि लिए तो आगे उसकी बाद निस्पक्स पारदर्शी और नियमानुसार सिगर्बती इस पर हमने जैसे बात कि गवर्णों पूरे कॉंग्रेस पार्टी ने पूरी काई किसी तरह का कोई भ्रसराचार इसमें नह है कि जो पेपर लेक के मामने वो कताई वर्दास्त नहीं होगे और एक उन्हों ने अपने जो चुनावी घोसना पत्र है उसमें एक यह जो पर्डिकुलर यह बात कही है कि हर भरती के बारे में और एक साल में उनका एक सेडूल ताय किया या वो पूरी की जाएगी जी यह बहुत बड़ी बात है बिल्कुल और एक विश्वास होगा इससे युवाओं को तो इसी तरह से भारतिय के इंथा पार्टी नहीं भी भरतियों में पारदत सिता लाने था लाने जी बात कि दोनों की पार्टियां मुझे लगता estáp कांग्रेस अगर सरकार बनाती है अर्याना में तो अर्याना वासियों के लिए एक अलग विभाग अठन करेगी यह विभाग प्रवासी भारतियों के तमाम मुद्दों की देखवाल करेगा अर्याना कांग्रेस प्रवासी भारतियों को समझ्चाओं के समधान के लिए जो लेडर है राउल गांडी है जो लोग सो हम भीबक से नेता हैं कौंग्रेस के नेता है उन्होंने तो ये कहा है कि हम बाहर जाने से रोकेंगे और जो अंदा दून जो डूंकी के मादम से वो जो हमारे युवा बाहर जा रहे उनको इतना उठा कर जा रहे हैं और बड़ा बनात्मक मुद्दे के रूप में लोगों में लेकर जा रहे हैं उन्होंने का कि हम भारत में रोजगार के रोजगार करें और अब सब्सक्राइब कियो जाएगा बाहर बठकने नहीं देगे जी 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 तो उदर समाजिक नियाए की बात इसे इन्होंने कॉंग्रिस वो पूरा किया जाएगा और इनके लिए अलग से एक बोर्ड गठन करके इनको आर्थिक्स सुविधाएं इनको दी जाएगी ताकि अपना रोजगार चला सके हैं ये लोग बिल्कों ठीक तो यूपियसी ऐसे सी एसपियसी प्रिक्शाओं के निस्कुल कोचिंग की उन्हो बढ़ाने की बात किये कि दोगणा वजट किया जाएगा ताकि ज्यादा ज्यादा लोग को लाबान बित किया जाजाएगा बियारम बेट कर आवास योजना के तैद बी पियल परिवारों को घर निर्मान के लिए दो लाग रुपे मरमत के लिए सतर हजार रुपे का बैकर Would कै को लास की ऐम बात करें तो उन्होंने विख क्लास के, कई जो जातिया conform कार्टिया है उनके लिए अलग बोर्ड बनाने की डाकि ने बनाने की बात की लिए जरी सबात हैं की народ कि बात की आर्यना से सवना्ट कार कल्यान बोर्ड की बात की बात की बात उन्होंने किये तो इसी तरह से और दूसरी और भारतिय जंदापाटी ने बीएफ ने संकल पत्तर में 36 विरादी के लोगों के कल्यान के लिए बोर्ड गठन करने की बात के लिए हलांकि उन्होंने ये मैंचन नहीं किया कि 36 विरादी कौन से बोर्ड होंगे रंकिए बोर्ण को अपने सुविदयान की ने बात किये लावानुबित क्दर में इस्थापन करने ग्षूपनivasु, नें बात की है, Sa quote, इस्थे घैया का chapter द्रक्राइब. और परतेग मेंव्याद के परदेग भालैवाद के परतेग्व के स्किल्स है स्थावित करने के उन्होंने बात किये ह 2010 प्रेटर्टे ने हरीयाना में शिख पी मानिआःटी में आते हैं उन्हों ने मसलिम म иногда सीक में हर्टेज्थमिन में आ जाते हैं कांग्रिस पार्टी ने आप यह यहाँ पर एक दुरवारा पitable click चुनाव करोने की उन्हों ने और उनको कर सके यहां तक के कॉंग्रेस पार्टी ने श्री गुरु गोवन चीज जी के नाम से एक प्रदेश में कुछ है विश्व देला स्थापित करने के भी बात की है ठीक तो यह जो सिक वोटर को और माइनर्टी वोटर को कहीं कहीं साधने का उनने एक प्रियास किया है वरिष्ट नागरीं को बात किये दिव्यांग जनों की बात को नों नो की है जी जी तो यह इस तरह के सारे जो मैक्सिमम सभी वर्गों से कॉंग्रेस पार्टी ने अपने घोशना पत्र को टच किया सहरी विकास की बात की इसलिए कानुन व्यस्ता पर विसेश जोर दिया कि üzere ज सहरी जसा कि आप बता रहे हैं कि आप दोनो जो पार्टीं है अगर हम बात करें भारती जन्ता पार्टी और कांग्रेश की दोनो पार्टी हैं पिछली मैनिफेस्टों की तरह खेर उसकी बजाए मैं कूंगा पिछले मैनिफेस्टों में शाय प्रम में व्याद कम वाश ते कर रहे हैं इसके पीछे के क्या करण रहने है कि इतना हूर लगई है दावे और वादों की यह जहां तक बारतिय जन्तापार्टी की बात है बारत जन्तापार्टी तो इन चुनाओं में अपनी कई को और करने के लिए उपरों इंकम मेंसी में बदलने के लिए वो दावे कर रही है हलांके पिछले दावों पर काम हुआ है नहीं हुआ यह तो पता सलेगा मुझे लगता है जो स्मार्ट सिटी की उन्होंने बात की थी और दूसरी तरह की पके घर देने की बात की लिए सब को हां जी गरीबी अट तो आज इतने वाइदे करने की जुरूरत नहीं पड़ती भारतिया जंता पार्टी ने जो और वाइदे की हैं युवाओं से जुड़ो हुए पांस लाख युवाओं को अन्य प्रकार के रोजगार से उनको जोड़ा जाएगा शहरी और ग्रामिनिक सेत्र में पांस लाख आवाज बनाने के उन्होंने बात की है और कॉंग्रेस पार्टी ने भी इसी मुद्धे पर काफी विस्तार से अपने घोस्टा पत्र में इन मुद्धों को डाला है तो हर जिले में ऑलम्पी खेलों की नर्श्री की बात किया युवाओं के लिए ताकि खेल इंफ्रस्ट्र से के और भी और बिटल रेल कोरिडूर का निर्मान करने की अन्य वंदेवा ट्रेंश चलाने की ट्रांस्पोर्टेस ने की शुविदा बढ़ाने की उन्होंने को बारती जन्ता पार्टी ने बात की है तो करमचारी उसे चुड़े बात कि है डी ए को और पैंशनों को मुझे लगता वास्त जो अपने पत्र में संक्लब डाले हैं लेकिन लोगों में किसके मुद्दे किसके जो बोसाइं हैं प्रभाविरूप्स लोगों में जाएगी और लोग कैसे उनको स्विकार करेंगे सभी लोग वर्गों को उन्होंने टच किया है और सभी लोगों को लाव पहुंचाने की बात किये अब तो यह देखने वाड़ी बात होगी कि जनता है पब्ली के बीस में अपने गोशनाएं और बादे और यह संगल पत्र लेके जा रहे हैं तो किसकी ज़्यादा जनता सुनती है और किसके पक्स में बोट करें यह जो घोशनाएं हो रही है सरकार कोई भी आए कंगरस की आती है यह भारती जनता पार्टी की आती है क्या यह गोशनाएं जो है यह इंप्लिमेंट हो पाएंगी यह कोरे दावे और वादे ही रह जाएंगी बेखिए राजिंदर जी पहले भी हम बात कर चुको है और जो यह पॉलिटिकल पार्टियों फिन परशिघंगे पॉलिटि के बने के बाद मुझे लगता सबी पार्टियों इन घूसना पत्रों को भूल जाती है उनके नए कारे करम होते हैंक्टि-स्ति-सप्रणाय कोरे करम होते हैं कुछ पहले सी यह जोजनाएं चल लई हैं वह करम होते हैं और कुछ इनका पॉलिटिकल जो पॉलिशी होती है इनकी उनके तहित ये काम करते हैं मुझे लगता है कहीं इस पर इन पर ज्यादा इतना ध्यान सरकार नहीं देती अगर ज्यादा ध्यान दे दे पाएं तो इन गोश्णा पत्रों पर सरकार जीत सकती है और हार सकती ह क्योंकि लोगों के दिमाग में यह रजाएगा कि इन्होंने गोशना किये और यह पक्के वाइदे हैं और यह निभाएगे निभाएगे इनको लेकिन अभी तक इन गोशना पत्रों पर जनता का विश्वास नहीं बन पाया है और सरकार भी मुझे लगता है जो जिस पार्टे की शरकार आएगी और पार्टी निस्ज्वत रूप से इनको लागो करे ताकि आगै आने वाले समय में एक जनता को विश्वास हो जनता को आशा हो और आगे भी जो चुनाव होंगे उन जो गोशना पत्त und गोशना पत्र जारी करें जनता विश्वास करके एक जनमत की आपको बहुत लुभावने, वादे, दावे और बहुत सारी घोशनाएं करेंगी, ये आपका मत है, आपने सोचना है कि आपने किसको वोट देना है, आप अपना वोट बहुत सोच समझ कर वोट कीजिए, क्योंकि आपका वोट वहुत कीमती है, और चुनावी चर्चा के अग झाल